लगता है BJP से एनडीए के साथ ही नाराज चल रहे हैं। नाराजगी की वजह बन रहा है कांवड़ यात्रा, जिसको लेकर विवाद और फरमान भी जारी हो गया। योगी आदित्यनाथ ने कांवड़ रोड के दुकानों ठेलों वाले के लिए एक आदेश जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि सभी दुकानों ठेलों पर अपना नाम लिखें, जिसे कांवड़ यात्रा जान सके, यात्री जो है वो जान सके कि वो किस दुकान से सामान खरीद रहे हैं। ये नेम प्लेट लगाना बहुत ही जरूरी है। इतना ही नहीं, दुकान के मालिक को अपनी पहचान और नाम भी बताना अनिवार्य होगा। अब इसी आदेश के बाद ये विवाद शुरू हो गया। विपक्ष इस आदेश पर राज्य सरकार की योगी सरकार को घेर रही है और अब खबर यह भी है कि खुद गठबंधन के साथी भी इसी एडवाइजरी को लेकर सवाल उठा रहे हैं। जयंत चौधरी और RLD के तरफ से स्वर उठने लगे हैं। नेम प्लेट लगाने और अपनी पहचान बताने के लिए बाध्य करने वाले इस आदेश को RLD ने भी सवाल उठाए और कहा यह गलत है। सबसे पहले बयान आया RLD के प्रवक्ता अनिल दुबे का, जिन्होंने कहा कि कांवड़ियों को सुरक्षा व्यवस्था मुहैया कराना चाहिए, लेकिन लोगों को दुकानों पर अपना नाम लिखने के लिए बाध्य करने की जरूरत नहीं है, यह प्रशासन का काम नहीं है। इसके बाद RLD के दूसरे नेता ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर फैसले को लेकर नाराजगी जाहिर की। RLD के राष्ट्रीय महासचिव त्रिलोक त्यागी ने खुलकर फैसले का विरोध किया। उन्होंने क्या कुछ कहा है, पहले वो बयान सुनिए, उसके बाद आगे की कहानी आपको बताएंगे।
क्या शराब पीने से धर्म भ्रष्ट नहीं होता है? मीट खाने से होता है क्या? जब हमारे माँ दुर्गे के व्रत होते हैं नवरात्रे के, तो उसमें मीट की मुमानियत है, शराब की नहीं है क्या? तो ये शराब पर पाबंदी क्यों नहीं है? ये शराब पर क्यों नहीं बोलते हैं लोग? चूंकि शराब का जो कारोबार करते हैं वो एक नेक्सस है और वो बड़े लोगों का खेल है, और ये छोटी छोटी दुकानें जो गरीब लोग लगाते हैं, सिर्फ इन्हीं पर उंगली उठाने का काम है। मैं कहता हूँ मेरी मांग है कि शराब भी बंद करो, शराब की दुकानें भी बंद करो। कांवड़ यात्रा एक होली यात्रा है, पवित्र यात्रा है, हम उसका स्वागत करते हैं, लोक दल उसका स्वागत करता है, और उसमें जो शिव भक्त जाते हैं, मैं भी शिव भक्त हूँ, पर उसमें जो शिव भक्त जाते हैं उनका सम्मान होना चाहिए, उनका सत्कार होना चाहिए। और मैंने तो कितनी जगह देखा है, पता नहीं लोगों को क्यों नहीं समझ में आ रहा, मुसलमान लोग कांवड़ यात्रा पर फूल बरसाते हैं। और मैं फिर कह रहा हूँ कि मुस्लिमों को सब जगह कांवड़ यात्रा का स्वागत करना चाहिए और लोकदल वालों के साथ मिलकर करना चाहिए।
आपको बता दें कि पश्चिमी यूपी में जयंत चौधरी के RLD का खास प्रभाव है। RLD से ज्यादा सांसद तो नहीं है, लेकिन पश्चिमी यूपी में वो BJP की एकमात्र सहयोगी पार्टी है। उनकी राजनीति में मुसलमान वोटरों का भी अहम योगदान है। ऐसे में पार्टी को डर लगता है कि यह फैसला कहीं ना कहीं राजनीतिक तौर पर उनके अनुसार गलत है और उनको नुकसान पहुंचा सकती है। यही वजह है कि पार्टी ने योगी सरकार से ये फैसले वापस लेने की मांग भी की है। लेकिन क्या योगी सरकार RLD के इस विरोध प्रदर्शन से फैसले वापस लेंगे? सबसे बड़ा सवाल यह है। इतने विवाद के बाद बीजेपी नेता और राज्यसभा सांसद दिनेश शर्मा ने भी सामने आकर इस पर सफाई दी। दिनेश शर्मा ने क्या कुछ कहा है वो बयान सुनिए।
संविधान की व्यवस्था है उसमें धार्मिक आस्था का सम्मान और संरक्षण का जो भाव दिया है उसके अंतर्गत ये एक बेहतर प्रयत्न है संविधान के धार्मिक भावना के संरक्षण की भावना का। कभी कभी लोग अपनी सेल को बढ़ाने के लिए दूसरे नाम लिख लेते हैं। अब आप उम्मीद करें कि मानो बजरंग ढाबा लिखा है और बजरंग ढाबा में वहां पर मांस मिल रहा है, तो लोग निश्चित रूप में इस पर आपत्ति करेंगे।
वैसे इस फैसले पर शुरुआत में खुद बीजेपी के नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने भी तीखे तेवर दिखाए थे, लेकिन बाद में वह अपने तेवर से नरम पड़ गए और अब वह ये कह रहे हैं कि आदेश को लेकर किसी तरह का कंफ्यूजन नहीं है। इस आदेश में किसी को बाध्य नहीं किया जा रहा है। उन्होंने कैमरे के सामने पार्टी के पक्ष में बयान देते हुए आदेश का असली फंडा समझा डाला। क्या कुछ कहा है इस आदेश के फंडा में, वो भी बयान सुनिए।
जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश हुई थी कहीं पे से भी, उसको करेक्ट किया गया है, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि किसी भी तरह का कम्युनल कंफ्यूजन किसी को क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट की होती है और सभी सुरक्षित हों, सभी सुरक्षा के साथ अपनी श्रद्धा और अपनी आस्था को जो है वो आगे कर सकें, इसलिए इसमें कहीं तरह का कोई कंफ्यूजन क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। जहां तक सवाल है नाम के पहचान का या नाम लगाने का, तो इस पे किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। एडमिनिस्ट्रेटिव जो दिशा निर्देश थे, जिसे डायरेक्टिव कहते हैं, उसमें उसको लेकर के कंफ्यूजन हुआ था। उसमें लगा था कि किसी एक धर्म विशेष, किसी एक जाति विशेष, ये सारी चीजें थी। आज इस चीज की क्लियरिटी स्टेट गवर्नमेंट ने की है और मुझे लगता है इस पर किसी तरह का कम्युनल कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश नहीं होनी चाहिए।
आपको बता दें कि इस फैसले से विपक्ष को तो राजनीति का मौका मिल ही गया है, बीजेपी के सहयोगी पार्टियों को भी नाराज कर दिया गया है और अब इस विवाद के बाद पुलिस ने एक और निर्देश जारी कर दिए, जिसमें कहा गया है कि होटल और ढाबों के मालिक भी अपने इच्छा से अपना नाम और रेट कार्ड दुकान के बाहर लगा सकते हैं, जिससे पहले जरूरी बताया गया था, लेकिन अब बोला है कि ये उनके इच्छा पर है कि वो अपना नाम प्लेट अब बाहर दुकान के सामने चिपकाएं। लेकिन ये सबसे बड़ा सवाल इसलिए भी उठ रहा है कि अगर RLD एनडीए से नाराज होती है तो क्या योगी सरकार पर इसका असर पड़ेगा?
अब इस पर क्या कुछ असर पड़ेगा ये उत्तर प्रदेश की राजनीति में, ये आने वाले समय में ही बताएगा, क्योंकि आने वाले वक्त में विधानसभा के चुनाव भी हैं और चुनाव से पहले RLD के आप अपने नेता ही योगी सरकार पर हमलावर है और इंडिया की तो बात दूर की है, समाजवादी पार्टी भी और फिर कांग्रेस भी इसी तरह से धर्म को राजनीति में लाने की बात कहकर आरोप लगाती रही है। देखना दिलचस्प ये होगा कि इस पर आगे की राजनीति में क्या कुछ होता है। फिलहाल आप देखते रहिए News Tak.